Hello everyone, good morning, good afternoon, good evening to all of you and I most welcome to my YouTube channel. So dear learners, आज की इस क्लास में हम डिस्कस करने जा रहे हैं origin of universe according to modern theories. Last lecture में हमने कवर किया था origin of earth according to early theories. देखिए उसमें हमने अर्थ का ओरिजिन डिस्कस किया था, ना कि यूनिवर्स का। मीन्स जो अर्ली थ्योरीज थी उसमें जो भी एक्सप्लेन किया गया, जो भी साइंटिस्ट के जो भी आइडियाज़ थे, ठीक है, वो जस्ट अर्थ की फॉर्मेशन को लेके बताया गया था कि अर्थ हमारी कैसे बनी है, नाइन प्लैनेट्स कैसे बने हैं, जस्ट ये चीज़ उन उन थ्योरीज में डिस्कस की गई है, ठीक है। बट आज की जो थ्योरीज हैं, जो कि Modern Theories हैं, इनमें इंटायर यूनिवर्स को लेके बात की गई है। एवरीथिंग इन द यूनिवर्स जो भी है वो सारी की सारी, ठीक है, उसमें हमारी गैलेक्सीज आ जाते हैं, उसमें हमारे स्टार्स आ जाते हैं, उसमें हमारे सैटेलाइट्स आ जाते हैं, प्लैनेट्स आ जाते हैं, सन आ जाता है, ये सारी की सारी चीज़ें, उसमें एस्ट्रॉयड, मेट्योराइट्स, कॉमेट्स, ठीक है, ये सारी की सारी चीज़ों की फॉर्मेशन कैसे हुई, कैसे बने, इनका ओरिजिन कैसे हुआ, वो सारी चीज़ें Modern Theory जो हैं वो हमें बताती हैं, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम अपनी आज की class origin of universe according to modern theories. Okay, modern theories में यहाँ पे एक बहुत इंपॉर्टेंट थ्योरी है जो कि आपके सिलेबस में मेंशन की हुई है, that is big bang theory, ठीक है। बिग बैंग थ्योरी के अकॉर्डिंग हम देखेंगे कि यूनिवर्स का ओरिजिन जो है वो कैसे हुआ है। अब ये जो बिग बैंग थ्योरी है ये आज के टाइम पे एक्सेप्टेबल है, ठीक है, एक्सेप्टेबल है मतलब इस इस थ्योरी को सपोर्ट किया जा रहा है, मतलब माना जा रहा है कि जैसे बिग बैंग थ्योरी में जो चीज़ बताई गई है वैसे हमारे यूनिवर्स का ओरिजिन उसी तरह से हुआ होगा, ठीक है। तो इसलिए ये आज के टाइम पे एक्सेप्टेबल है क्योंकि इसमें ऑब्जर्वेशंस कुछ की गई, कुछ एविडेंसेस को लिया गया है, उनके बेसिस पे यूनिवर्स के ओरिजिन को एक्सप्लेन किया है। क्लियर? तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम बिग बैंग थ्योरी। अब देखिए बिग बैंग थ्योरी जो है इसका मतलब यही है, बिग का मतलब होता है बहुत बड़ा, बैंग का मतलब होता है एक्सप्लोजन, ठीक है, बहुत बड़ा एक्सप्लोजन होना, ठीक है, उसी के नाम पे इन्होंने नाम दे दिया बिग बैंग थ्योरी। इस थ्योरी का जो दूसरा नाम है इसको एक्सपेंडिंग यूनिवर्स हाइपोथेसिस भी कहते हैं। क्या कहते हैं? एक्सपेंडिंग यूनिवर्स हाइपोथेसिस। इसमें ये चीज़ है कि हमारा यूनिवर्स जो है वो एक्सपेंड हुआ है, ठीक, मीन्स पहले कोई स्टार्टिंग में कोई एक सिंगुलर एटम रहा होगा, वही प्रीमोर्डियल मैटर रहा होगा, उस उससे क्या हुआ होगा, उसका मतलब वो ब्लास्ट हुआ होगा, उसके ब्लास्ट होने से यहाँ पे बिग बैंग हुआ, मीन्स यो जो पूरा का पूरा यूनिवर्स है ये एक्सपेंड होना शुरू हो गया, उसी से हमारा इंटायर यूनिवर्स जो है, जो भी चीज़ें इसमें है वो सारी उस तरह से बनी है। ये थ्योरी इस तरह से एक्सप्लेन करती है, ठीक है। तो इसको क्या कहा जाता है? एक्सपेंडिंग यूनिवर्स हाइपोथेसिस कहते हैं।
एडविन हबल ने 1920 में ये कॉन्सेप्ट दिया था, कौन सा? Universe is expanding. Basically Edwin Hubble ने ही बिग बैंग का दूसरा नाम दिया एक्सपेंडिंग यूनिवर्स हाइपोथेसिस, क्योंकि इन्होंने 1920 में कि हाँ, ये चीज़ बताई, ठीक है, कुछ एविडेंसेस को लेके एक्सप्लेन किया कि हमारा यूनिवर्स जो है वो कंटिन्यूसली एक्सपेंड किए जा रहा है, प्रेजेंट आज तक ये एक्सपेंड हो रहा है, ये एडविन हबल का मानना था, ठीक है। अब उन्होंने ये चीज़ कही कि जैसे जैसे टाइम पास हो रहा है गैलेक्सीज जो है वो एक दूसरे से दूर जा रहे हैं, ठीक है, टाइम पास हो रहा है जैसे जैसे मतलब टाइम चल रहा है। पहले हम ten thousand year million years पहले की अगर बात करें तो वहाँ पे गैलेक्सीज जो थी वो एक दूसरे के बहुत ज़्यादा पास थी, तो आज प्रेजेंट की अगर हम बात करें तो गैलेक्सीज एक दूसरे से बहुत ज़्यादा दूर दूर जा चुकी हैं। ये चीज़ जो है ये मैं आपको यहाँ पे एक डायग्राम के थ्रू बताऊँगी, ठीक है। आप इसमें ये चीज़ देख सकते हैं कि एडविन हबल ने जो यूनिवर्स एक्सपेंडिंग हाइपोथेसिस नाम दिया बिग बैंग को, वो क्यों दिया? वो इस वजह से दिया, उन्होंने कहा कि स्टार्टिंग में यहाँ पे कोई एक सिंगुलर एटम रहा होगा, उस सिंगुलर एटम का एक्सप्लोजन हुआ होगा, ब्लास्ट हुआ होगा, उसके ब्लास्ट होने से ये सारे के सारे जो भी हेवनली बॉडीज़ हैं वो उसके ब्लास्ट होने से बनी है। अब देखिए उन्होंने बताया कि स्टार्टिंग में यहाँ पे जो गैलेक्सीज थी, ये गैलेक्सीज है, ठीक है, गैलेक्सीज के बीच का जो डिस्टेंस है वो बहुत कम है, ठीक है। जैसे जैसे टाइम पास होता गया इन गैलेक्सीज के बीच का जो डिस्टेंस है वो देखिए आपकी थोड़ा मतलब इंक्रीज करता गया, गैलेक्सीज एक दूसरे से दूर दूर जाते गए। प्रेजेंट में अगर आप देखें तो यहाँ पे देखिए गैलेक्सीज के बीच में कितना ज़्यादा डिस्टेंस है, तो कहने का मतलब गैलेक्सीज का साइज नहीं बढ़ रहा है, गैलेक्सीज के बीच का जो डिस्टेंस है वो इंक्रीज कर रहा है, उस वजह से हमारा जो इंटायर यूनिवर्स है वो एक्सपेंड कर रहा है। इसलिए एडविन हबल ने बिग बैंग थ्योरी को दूसरा नाम दिया यूनिवर्स एक्सपेंडिंग हाइपोथेसिस। क्लियर? अब इसमें उन्होंने एक एग्जाम्पल दी थी, एग्जाम्पल बहुत इंपॉर्टेंट है और ये एग्जाम्पल, ये चीज़ आप खुद भी करके देख सकते हैं कि ऐसा होता है या नहीं होता। उन्होंने कहा कि एक अगर बैलून लिया जाए, उस बैलून के ऊपर हम कुछ पॉइंट्स को मार्क कर दें, मतलब डॉट डाल दें, है ना, उन डॉट को जब हम उस बैलून के ऊपर डालेंगे तो वो डॉट वहाँ पे रिप्रेजेंट करेंगे गैलेक्सीज को। मतलब अगर हम एक डॉट डाल रहे हैं तो मीन्स ये हमारी एक गैलेक्सी होगी। तो अगर हम बैलून लेके उसके ऊपर डॉट डाल के इस तरह से उन डॉट्स को वहाँ पे क्या रिप्रेजेंट करेंगे कि ये क्या है, ये हमारे गैलेक्सीज है, ठीक है। तो फिर क्या करना है कि फिर उन्होंने कहा कि इस तरह से अगर बैलून को हम फैला फैलाएँगे, ठीक है, तो फैलाने से क्या होगा कि जो उसके ऊपर जो हमने आ, मार्क किए हैं पॉइंट्स, ठीक है, उस बैलून के अंदर, उन पॉइंट्स के बीच का जो डिस्टेंस है वो इंक्रीज़ करता जाएगा, ठीक। मीन्स पॉइंट वहीं अपनी जगह पे है, पॉइंट का साइज़ इंक्रीज़ नहीं कर रहा है, ठीक है, लेकिन उनके बीच का जो डिस्टेंस है वो इंक्रीज़ हो रहा है। इसी तरह उन्होंने बताया कि हमारा यूनिवर्स भी इसी तरह मतलब एक बैलून की तरह एक्सपेंड किए जा रहा है। जब हम बैलून को फुला रहे हैं तो हमारा यूनिवर्स भी इसी तरह से क्या कर रहा है, एक्सपेंड कर रहा है और गैलेक्सीज के बीच का जो डिस्टेंस है वो इंक्रीज हो रहा है, उसी को हम क्या कह रहे हैं, एक्सपेंडिंग यूनिवर्स। क्लियर। अब ये जो एग्जाम्पल थी बेसिकली, ये एग्जाम्पल कौन सी बैलून वाली, एक्चुअली ये क्रिटिसाइज हो गई थी, इसको मतलब एक्सेप्ट नहीं किया गया। इसको एक्सेप्ट क्यों नहीं किया गया वो भी एक रीज़न है। उसके पीछे रीज़न ये है, देखिए अगर हम कोई बैलून लेंगे, बैलून लिया हमने, ठीक है, उसके ऊपर हमने जो छोटे छोटे डॉट्स डाले, ठीक है, ये छोटे छोटे डॉट्स, ठीक है। अब जब हमने इसको फैलाया ये बहुत बड़ा हो गया, ठीक है, बहुत बड़ा हो गया, तो इसमें जो डॉट्स होंगे वो दूर दूर आएंगे, लेकिन उसमें ये होगा कि डॉट का थोड़ा बहुत साइज़ भी इंक्रीज़ करेगा। आप करके देखना ये चीज़, ठीक है, डॉट्स का थोड़ा बहुत साइज़ इंक्रीज़ करेगा, डिस्टेंस तो करेगा करेगा, लेकिन उनका साइज़ भी इंक्रीज़ करता है। लेकिन एडविन हबल ने कहा था कि गैलेक्सीज का साइज़ सेम रहेगा, बट वो उनके बीच का जो डिस्टेंस है वो इंक्रीज़ करेगा, इसलिए ये जो एग्जाम्पल है ये पूरी तरह से एक्सेप्ट नहीं की गई। क्लियर। अब इसी तरह से उन्होंने कहा कि जैसे जो हमारी गैलेक्सीज हैं, जैसे हमारे बैलून में हमने प्रेजेंट किया पॉइंट्स को गैलेक्सीज की तरह कि ये गैलेक्सीज है तो उनके बीच का जो डिस्टेंस हमने बताया कि ये डिस्टेंस जो है ये इंक्रीज़ कर रहा है, उसी तरह हमारी गैलेक्सीज के बीच का जो है वो डिस्टेंस इंक्रीज़ करता है। इस तरह से हमारा यूनिवर्स जो है वो एक्सपेंड होता है। तो इसी को हम क्या कहते हैं, बिग बैंग थ्योरी या फिर एक्सपेंडिंग यूनिवर्स थ्योरी, ठीक है। अब इसमें मैं आपको यहाँ पे बताती हूँ कि इस बिग बैंग थ्योरी में कुछ स्टेजेस बताए थे यूनिवर्स के डेवलपमेंट को लेके, वो स्टेजेस देखते हैं कि कौन कौन से स्टेजेस हैं, ठीक है। इसमें जो नंबर वन फर्स्ट स्टेज है, इन्होंने कहा कि स्टार्टिंग में, इन द बिगनिंग, ठीक है, जो भी मैटर आज के जो बने हैं, जो यूनिवर्स में हमारे जो भी मैटर्स हैं उसमें हमारी ऑल हेवनली बॉडीज आती है, ठीक है, वो सारी की सारी जो थी वो एग्जिस्ट हुई हैं एक ही एक टाइनी बाल जो है, एक सिंगुलर एटम, एक प्रीमोर्डियल एटम, उससे एग्जिस्ट किए। मतलब स्टार्टिंग में एक जस्ट इस तरह से एक ही क्या था, एक ही टाइनी बॉल था, एक छोटा सा, मतलब उसका वॉल्यूम बहुत कम था, ठीक है, बहुत छोटा सा था वो, उसको इन्होंने कहा कि वो क्या है, वो सिंगुलर एटम है। उस सिंगुलर एटम से हमारा आज का इंटायर यूनिवर्स जो है वो बना है, ठीक। फिर उन्होंने कहा कि वो जो सिंगुलर एटम था वो मतलब हम इमेजिन भी नहीं कर सकते कि वो इतना छोटा था, अनइमेजिनेबली, ठीक है, मतलब इतना छोटा था कि हम इमेजिन भी नहीं कर सकते, बहुत स्मॉल वॉल्यूम का था वो, ठीक, स्मॉल वॉल्यूम का था। और इन्फिनाइट टेम्परेचर, उसका टेम्परेचर इतना ज़्यादा था, इन्फिनाइट का मतलब कि इतना हाई था कि जिसको हम रिकॉर्ड भी नहीं कर सकते, मतलब जिसकी मेजरमेंट भी पॉसिबल नहीं है, ठीक। इन्फिनाइट टेम्परेचर था और इन्फिनाइट डेंसिटी, डेंसिटी में आ जाता है मास, ठीक है। डेंसिटी उसकी इतनी ज़्यादा थी कि वो भी मेज़र नहीं कर सकते थे, ठीक है। मतलब एक छोटा सा टाइनी बॉल जिसका बहुत कम बहुत कम वॉल्यूम, जिसको हम इमेजिन भी नहीं कर सकते, उसका इतना ज़्यादा टेम्परेचर और इतनी ज़्यादा डेंसिटी कि जब वो ब्लास्ट हुआ उसके अंदर इतनी ज़्यादा डेंसिटी थी कि उसी डेंसिटी की वजह से आज हमारा यूनिवर्स, ऑल हेवनली बॉडीज जो भी हैं उसमें हमारे प्लैनेट, स्टार्स, ठीक है, उसमें हमारे सैटेलाइट्स आते हैं, meteors, meteorites, asteroids, comets, sun, complete sun की जो फैमिली है वो बनी हुई है, ठीक, मतलब इतनी ज़्यादा डेंसिटी थी, ठीक है। फिर सेकंड स्टेज में ये बोला गया कि जो बिग बैंग है, ठीक है, ये एक वो जो टाइनी बाल जो अभी मैंने जस्ट आपको बताया कि एक सिंगुलर एटम था जिसका स्मॉल वॉल्यूम था, इन्फिनाइट टेम्परेचर था, इन्फिनाइट डेंसिटी थी, वो एक्सप्लोड किया, अचानक से वो फट गया, मतलब ब्लास्ट किया, ठीक है। उसके एक्सप्लोड करने से, उसके ब्लास्ट करने से ह्यूज एक्सपेंशन हुआ। ह्यूज एक्सपेंशन का मतलब बहुत ज़्यादा एक्सपेंड हुई चीज़ें, ठीक है। अब मैं ये आपको एक डायग्राम के थ्रू ही बताऊंगी, ठीक है। इसमें उन्होंने ये चीज़ बताया, ये चीज़ मानी गई है कि जो बिग बैंग हुआ था, जो एक मतलब इस सिंगुलर एटम का जो ब्लास्ट हुआ था, जो ये एक्सप्लोड हुआ था, वो अराउंड 13.7 बिलियन, मतलब प्रेजेंट आज से 13.7 बिलियन ईयर्स अगो हुआ था। 13.7 बिलियन ईयर बिफोर प्रेजेंट, मतलब आज से लेके 13.7 बिलियन ईयर्स पहले जो था वो ये टाइनी बाल जो था ये ब्लास्ट किया था, एक्सप्लोड किया था, जिसके ब्लास्ट करने से एक ह्यूज एक्सपेंशन हुआ था। जैसे दिवाली आती है उस पर आप पटाखे वगैरह जलाते हो ना, उस पर आप उसको ब्लास्ट करते हो तो कितना मतलब ज़्यादा धमाका होता है और कितनी मतलब चीज़ें जो है उससे एक्सप्लोड करती हैं, तो जस्ट उसी तरह से है, ठीक है। फिर उन्होंने बताया कि जो एक्सपेंशन हुआ वो कंटिन्यू आज तक टिल हो रहा है, मतलब यूनिवर्स हमारा ऐसा नहीं कि एक्सपेंड किया तो बस उस टाइम पे किया तो आज वैसे ही है, नहीं, आज के टाइम भी वो कंटिन्यूसली क्या हो रहा है, एक्सपेंड हो रहा है, ऐसा बिग बैंग थियरी का मानना है, ठीक। अब उसमें एक चीज़ है कि जो भी वहाँ से एनर्जी जो रिलीज़ हुई वो उसी एनर्जी ने मैटर को बनाया, उसी एनर्जी से हमारे गैलेक्सीज बने, उसी एनर्जी से हमारे स्टार्स बने, उसी एनर्जी से हमारे प्लैनेट, सैटेलाइट, सन, अदर जो भी सन की फैमिली है वो सारी उसी एक एनर्जी से बने, ठीक है। तो उसमें ये चीज़ बताई गई कि जो रैपिड एक्सपेंशन हुआ, ठीक है, स्टार्टिंग में जो मतलब बहुत तेज़ी से जो एक्सपेंड किया यूनिवर्स, उसको कुछ सेकंड लगे थे। सबसे पहले जब ये ब्लास्ट किया, ये जो सिंगुलर एटम था ये ब्लास्ट किया, इसके ब्लास्ट करने से क्या हुआ, बहुत मतलब बहुत कम टाइम में, कुछ सेकंड में बहुत ह्यूज एक्सपेंशन हो गया था, मतलब बहुत तेज़ी से एक्सपेंड कर गया यूनिवर्स सम मतलब कुछ सेकंड में, ठीक है। अब उसका जो एक्सपेंशन था आहिस्ता आहिस्ता वो स्लो डाउन होता गया, मतलब पहले कि उसको कुछ सेकंड लगे एक्सपेंड होने में, फिर उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता फिर कुछ मिनट लग रहे थे, फिर कुछ और, फिर इस तरह से करते करते मिलियन ईयर्स लग रहे थे। आज के टाइम में तो मिलियन ईयर्स लग रहे हैं यूनिवर्स को एक्सपेंड होने में। मतलब कहने का मतलब कि जो एक्सपेंशन था वो आहिस्ता आहिस्ता से स्लो डाउन होता गया, ठीक। उन्होंने कहा कि within first three minutes from the big bang, ठीक है, the first atom began to form. मतलब बिग बैंग जब हुआ, जब ये सिंगुलर एटम ब्लास्ट हुआ, उसके ब्लास्ट होने के तीन मिनट के अंदर अंदर जो फर्स्ट एटम था वो बन गया। मतलब इतनी जल्दी से, इतनी रैपिडली एक्सप्लोजन हुआ यूनिवर्स का। क्लियर। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं एक्सप्लोजन इस तरह से हुआ। एक ही हमारा यहाँ पे क्या था, एक सिंगुलर एटम था, ठीक है। ये, ये जो सिंगुलर एटम था ये जस्ट मेरे से तो थोड़ा ज़्यादा साइज में ड्रा हो गया, बट ये इतना छोटा था कि बहुत बहुत कम वॉल्यूम इसने कवर किया हुआ था, ठीक है। मतलब इमेजिन ही नहीं कर सकते कि इतना छोटा था, लेकिन इसका टेम्परेचर हाई था, इन्फिनाइट टेम्परेचर था और इन्फिनाइट डेंसिटी थी। अब इस तरह से उसने उस, उसमें मतलब ब्लास्ट हुआ, एक्सप्लोड हुआ, तो इस तरह से ये देखिए, ये जो भी इसकी एनर्जी से ये सारे के सारे मैटर्स की फॉर्मेशन हुई, एटम्स बनना शुरू हो गए, एटम से मॉलिक्यूल्स बनना शुरू हो गए, वहाँ से स्टार्स बने, देन गैलेक्सीज बनी, ठीक है, देन सैटेलाइट्स बने, इस तरह से प्लैनेट, सन, इस तरह होल जो सन की फैमिली है, होल जो हेवनली बॉडी है वो इस तरह से बनी according to big bang. Clear. अब इसमें एक चीज़ और, ठीक है, थर्ड जो स्टेज थी उसमें ये चीज़ बताई गई कि within within three hundred thousand years, ठीक है, फ्रॉम द बिग बैंग, मतलब three hundred thousand years big bang के बाद टेम्परेचर अचानक से ड्रॉप कर गया। ये मतलब एक अचानक से हुआ, मतलब एक शॉक करने वाली बात है कि इतना हाई टेम्परेचर था, लेकिन थ्री हंड्रेड थाउजेंड ईयर्स पहले, मतलब बिग बैंग से थ्री हंड्रेड थाउजेंड ईयर बाद जो था वो क्या हुआ कि जो टेम्परेचर था वो ड्रॉप कर गया, बहुत डिक्रीज़ कर गया, और डिक्रीज़ करके कितना हुआ फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड केल्विन, और इंक्रीज़ कितना था कि उसको हम मेज़र ही नहीं कर पाए, उसको रिकॉर्ड करना ही इम्पॉसिबल था। उससे टेम्परेचर बहुत ज़्यादा ड्रॉप हो गया, स्लो हो गया। अब देखिए टेम्परेचर कम हुआ था तभी तो यहाँ पे एटमॉस्फेयर बना था, तभी तो यहाँ पे रेनफॉल हुई थी जिससे हमारे ओशंस के अंदर वाटर फिल हुआ तो वो ओशंस कहलाए। तो इसी तरह से आहिस्ता आहिस्ता एटमॉस्फेयर की वजह से यहाँ पे लाइफ लाइफ एग्जिस्ट करना शुरू हुई, क्योंकि टेम्परेचर आहिस्ता आहिस्ता ड्रॉप करना शुरू हो गया था, ठीक। अब वो जो टेम्परेचर ड्रॉप किया था ठीक है, उसी से, उसी ने सबसे पहले क्या किया, एटॉमिक मैटर को बनाना शुरू किया, क्योंकि एटॉमिक मैटर इतने ज़्यादा टेम्परेचर में कभी नहीं बनते। तो टेम्परेचर जब ड्रॉप हुआ तब सबसे पहले एटॉमिक मैटर की फॉर्मेशन हुई। उस तरह से अब इन्होंने कहा कि जो हमारा यूनिवर्स है ये ट्रांसपेरेंट है, लेकिन ये एक्सपेंड होता जा रहा है कंटिन्यूसली, ठीक। एक्सपेंशन ऑफ यूनिवर्स का मतलब क्या होता है, increase in space between the galaxies. जैसे मैं आपको पहले भी डायग्राम के बीच में बता चुकी हूँ कि स्टार्टिंग में अगर गैलेक्सीज के बीच का ये डिस्टेंस था तो जब एक्सपेंशन हुआ तो गैलेक्सीज के बीच का ये डिस्टेंस हो गया, ठीक है। तो एक्सपेंशन से क्या हो रहा है, गैलेक्सीज का साइज नहीं बढ़ रहा है, बट उनका, उनके बीच का जो डिस्टेंस है वो डिस्टेंस जो है वो इंक्रीज कर रहा है, ठीक है। उसके बाद इस, आ, ये जो आपकी थ्योरी है, ठीक है, इसमें एक चीज़ जो है इसको, इसके अपोजिट एक कॉन्सेप्ट आया था, इसको क्रिटिसाइज़ किया था। इसको बेसिकली क्रिटिसाइज़ किया था हॉलेज ने, ठीक है। हॉलेज, देखो एडविन हबल ने ये कहा कि यूनिवर्स कंटिन्यूसली एक्सपेंड कर रहा है, उसमें हमारे गैलेक्सीज के बीच का डिस्टेंस जो है वो इंक्रीज हो रहा है। बट हॉलेज ने ये कहा कि हमारा यूनिवर्स जो है वो उसमें कोई चेंजेस नहीं आ रही, मीन्स वो स्टेबल है, ठीक है, वो स्टेबल है, उसको उसने स्टीडी स्टेट कह दिया। यूनिवर्स को क्या कहा उन्होंने, स्टीडी स्टेट, ये कॉन्सेप्ट दिया था। उसने कहा कि हमारा यूनिवर्स जैसे स्टार्टिंग में था जस्ट वैसे ही आज भी वैसे ही है, ये स्टेबल है, इसमें ऐसा कुछ नहीं कि इसमें इस ये एक्सपेंड हो रहा है। तो इस बिग बैंग थ्योरी को क्रिटिसाइज कर दिया किसने, हॉलेज ने। आपने जस्ट हॉलेज का नाम लेके लिखना है कि इसके अल्टरनेट एक थ्योरी आई थी, एक कॉन्सेप्ट आए थे इसके अपोजिट, जिसने कहा था कि यूनिवर्स जो है उसमें स्टेडी स्टेट का कॉन्सेप्ट है, मीन्स यूनिवर्स हमारा जो है वो क्या है, वो मतलब स्टेबल है। स्टेडी स्टेट का मतलब क्या हो गया, स्टेबल है, ठीक है, इसमें कोई एक्सपेंशन नहीं हो रहा है। तो ये बिग बैंग थ्योरी के अपोजिट आई थी थ्योरी। अब देखिए इस डायग्राम में मैं आपको बताती हूँ कि बिग बैंग का मतलब क्या है, ठीक है। अब आप यहाँ पे देखिए, ये है हमारा वो सिंगुलर एटम, ठीक है, जिसका एक्सप्लोजन हुआ। एक्सप्लोजन हो के आप देख सकते हैं कि इतना हमारा यूनिवर्स एक्सपेंड किया, ठीक। एक्सप्लोजन हुआ, यहाँ पे टाइम भी लिखा हुआ इतने सेकंड में, इतने सेकंड में, इतने रैपिडली जो है एक्सप्लोजन हुआ, ठीक। स्टार्टिंग में वो जो एक्सप्लोजन हुआ, एक ब्लास्ट किया, एक्सप्लोड किया, उससे क्या किया, हमारा यूनिवर्स जो है वो कंटिन्यूसली एक्सपेंड करता गया, ठीक है। एक्सपेंड करते करते ये जो हैं, ये आपके वो इराज बताएँ कि ऐसे एक्सपेंड करते जब टेम्परेचर काफ़ी मतलब डिक्रीज़ हो गया था, उससे एटॉमिक मैटर बनना शुरू हो गए, उससे और डिक्रीज़ किया हमारे अर्थ के इस प्लानट पे जो है वो एटमॉस्फेयर जो है वो बनना शुरू हो गया। इस तरह से यहाँ पे लाइफ भी एग्जिस्ट इसी वजह से की थी क्योंकि टेम्परेचर डिक्रीज हुआ था, ये चीज़ याद रखना, ठीक है। तो इस तरह से इन्होंने बताया कि हमारा जो इंटायर यूनिवर्स है वो इस तरह से एक्सपेंड किया, ठीक है। स्टार्टिंग में इतना था, देन उसके बाद और एक्सपेंड करता गया करता गया, तो आज हमारा यूनिवर्स ये है और ये कंटिन्यूसली एक्सपेंड कर रहा है अकॉर्डिंग टू बिग बैंग, ठीक है। तो ये था हमारा आज का topic, that is big bang theory. Thank you so much.